नमस्ते फ्रेंड्स, वेलकम टू माई चैनल पिछला वीडियो मेरा इस कूर्ती की कटिंग का था और अब मैं इसकी स्टिचिंग करने वाली हूँ तो ये देखिए इसमें जो नेक स्ट्रिप मैंने निकाली थी वीशेप पाली फ्रेंड पैनल की तो पहले मैं उसको स्टिच कर लूँगी और ये जो बैक पैनल है इसके भी स्ट्रिप निकाली थी पिछले वीडियो में तो इसको भी इस तरह से सीधी कुर्ती पर उल्टा रखकी दोनों को मतलब स्टिच कर लेंगे तो यहां देखिए पहले मैं वी नेकवला मतलब फ्रेंट पैनल स्टिच कर रही हूँ तो ये कॉर्नर से शुडू करेंगे स्टिच करना देखिए कॉर्नर से एक साइट जाएंगे शोल्जर तक और फिर लॉट कर उसको डबल कर देंगे फिर कॉर्नर पर आ जाएंगे फिर दूसरे शोल्जर तक जाएंगे तो इस तरह से थोड़ा एक्वली लग जाएगी और फिर इसको फोल्ड करके अंदर डबल फोल्ड कर लेंगे अंदर के साइट और फिर एक सिलाई और दे देंगे साइट से तो इस तरह से स्ट्रिप लग जाएगी दोनों पैनल की तो यहां भी मैं फ्रेंट की यह आपको दिखा रही हूँ और उसके बाद उपर से सीधी साइट से ही मैंने यह जो इसी से मेल काती लेस ली है तो इसको मैंने कॉर्नर पे किनारे किनारे साइट में लगा दिया है तो इस पे भी डबल स्ट्रिप देंगे एक एक कॉर्नर पे और दूसरी दूसरे कॉर्नर पे जिससे न अच्छे से यह स्ट्रिच हो जाए और इस कुर्टी में एक पैनल लगा हुआ था जो रेडी मेड था बना हुआ तो वो थोड़ी कच्छी सिलाई थी तो उसे में मैंने निकाल दिया था अब मैं इसको जब कुर्टी की कटिंग कर लिये मैंने तो अब मैं इसको स्टिच कर दे रही हूँ तो इस तरहे घुमा के डवल स्टिच दे दिये दोनों साइट्स में और फिर अब जो लैस मैंने उपर लगाई थी उसी को कंटीन्यू कर रही हूँ मैं इसके किनारे किनारे और जो गोर्डन लेस लगी थी इसमें खुद की वो उसी यकिना दे तो इस तरह से ये पुरा नेक बनके कंप्लीट हो गया है फ्रेंट पैनल का और ये बैक पैनल के स्ट्रिप ये कंप्लीट हो गया दोनों पैनल इस तरह अब क्या करना है ये देखिए स्लीव पहले इसको करते हैं ये देखिए मैंने उल्टा करके रखा है फ्रेंट पैनल पे बैक पैनल को और पहले शोल्डर्स दोनों जोईन करेंगे और ये देखिए दोनों स्लीव जो मैं कट करी थी तो इसको भी इसके बाद इसको इसका भी काम करेंगे डबल फोल्ड कर देंगे और किनारे से इसको लगाएंगे लैस को तो यहाँ पर पहले मैं शोल्डर्स जोईन कर ले रही हूँ दोनों साइट के डबल स्टिस से तो ये शोल्डर्स जोईन हो गए है और इसको जोईन करने के बाद ये देखिए जो स्लीव थी उसको मैं इस तरह से लगा रही हूँ पहले एक फोल्ड दे दिया सीधे के साइट फिर डबल फोल्ड लेस को रखके डबल फोल्ड कर दिया है उस पे क्योंकि lace मुझे एकदम end में चाहिए है उपर नहीं तो अब double fold करके इसको stitch करने के पलट दिया है पीछे के side और उपर से top stitch दिया है ये देखिए दोनों sleeves तेयार हो गई है ये देखिए एक काम और किया है मैंने ये neck जो था मुझे कुछ छोटा लग रहा था तो 20 slit दिया है मैंने और same कपड़े की strip लगा के अंदर के फोल्ड कर दिया नीचे के जो दो बटन थे वो इसके नीचे मैंने टक कर दिया है तो look और भी अच्छा निकल के आ गया है और neck भी मेरा थोड़ा सा बड़ा हो गया है क्योंकि सिर्फ में डालने में थोड़ी से problem हो रही थी और ये sleeve अब मैंने जो कुर्ती है उसको पूरा उल्टे की side खोल के रख दिया है और मैं sleeve join करूंगी तो sleeve का जो center है वो shoulder वाली जो सिलाई है उसकी साथ ऐसे रख के और वहां से एक मतलब सिलाई देंगे नीचे तक फिर दूसरे तरफ जाके दूसरी सिलाई देंगे इस तरह से दोरू sleeve join करेंगे तो यहां मैं sleeve को join कर ले रही हूं जैसे मैंने बताया ना कि शोल्जर से शुरू करके एक side जाएंगे और फिर पलट के double stitch देते हुए shoulder से दूसरे side जाएंगे अच्छा यह complete हो गया है अब आते हैं नीचे की यह fitting वाली सिलाई complete करते हैं तो दिखिए इधर तो marking की हुई है और इधर marking नहीं की है तो जितने notches मैंने लगाए थे chest के waist के और hip के तो वहाँ पर मैं डेल डेल इंच पे mark कर रही हूं क्योंकि डेल इंच मैंने सिलाई margin रख तो उसी के recording के मैंने mark कर दिया अब इसको freely hand से मिला देंगे ता तो अंदाज होई जाता है ना कि डेल इंच है यह और नहीं हो रहा है तो टेप से भी थोड़ी थोड़ी दूर रख के और dots लगा के फिर जोईन कर सकते हैं तो इस तरह से यह इधर line मैंने बना दिये और जो यह line जहां तक आ रही है यह continue करेंगे इसको sleep पर तो देखे sleep अच्छे से खोल के और double जो करके अच्छे से pin से set कर लेंगे आगे यहाँ पर कलाई पर अच्छे से और फिर scale की साहता से जो मैंने marking की है उसे मिलाते हुए और straight line इस पर बना देंगे straight line इस बन गई है और इसी पर अब सिलाई दे देनी है तो मैं यही करूंगी कि मतलब sleep से शुरू करते हुए पुरा hip तक जाओंगी और hip से लाट के फिर sleep पर और इधर देखे इस side तो marking पूरी complete है sleep तक पूरी complete है तो इधर कुछ नहीं करना है इधर simply मैं दे देती हूँ slice पर तो यह देखिए मैंने sleep से शुरूआत कर दी है और hip तक जाओंगी और hip से फिर सिलाई को डबल कर दूँगी और यहां से यह complete हो गया है अब आते हैं नीचे chalk folding पर तो hip के नीचे मैं straight line कर देती हूँ डेड़ इंच के margin पे दोनों side में यहां हो गया है नीचे bottom पे भी डेड़ इंच बचा था ना तो उसको मैं continue यह पीछे के side यह मतलब back panel है तो back panel पे कोई marking तो है नहीं front panel पे तो एक side है भी तो मैंने back panel पे complete marking पहले मैं कर ले रही हूँ फिर front panel पे एक side की marking कर लूँगी तो यह देखे कर दिया है मैंने lines लगा दी है अब इसी पे double fold करके slide कर लेंगे तो यह मैं machine से यह slide दे रही हूँ इस पे मैं hamming नहीं करूंगी machine से complete कर रही हूँ इसको तो इस तरह से double fold करेंगे और bottom पे भी इस तरह से double fold करेंगे तीनों साइड में सिलाई देंगे तो अभी देखें मैं चॉक से शुरुआत कर रही हूँ चॉक फोल्ड हो जाने के बाद फिर बॉटम पे आऊंगी अच्छा बॉटम पे एक स्ट्रिप और लगी थी रेडि में ये स्ट्रिप लगी थी जिसमें ये कॉर्णर पे ये गोल्डेन लेस लगी थी तो वो मैंने इस पे स्टिच कर दी है इस तरह से पूरी खुर्टी बनके रेडि हो गई है और ये वही लेस है जो ये बॉटम में मैंने लगाई है फ्रेंट पैनल में और इस तरह से चॉक फोल्डिंग हो गई बॉटम फोल्डिंग हो गई ये देखे बैक पैनल में कम्प्रीट हो गया है और फ्रेंट पैनल में इस तरह से पूरी कुर्टी बनके रेडि हो गई है नीचे का पार्ट हो गया ये पूरा अब मैं उपर के दिखाती हूँ ये देखिए ये पूरा कम्प्रीट हो चुका है पहली ये नेक लाइन पूरी कम्प्रीट हो चुकी है जो एक्स्ट्रा मैंने बाद में मॉडिफिकेशन किया था स्लिट डाल के और बटन को उपर लगा दिया था और ये स्लीव रही स्लीव दोनों स्लीव में जो लेस लगाई है वो आगे की साइट करके मैंने लगाई है तो पूरी कुर्ती बनके रैडी हो गई है इस तरह से स्टिचिंग याली वीडियो मेरी कम्प्लीट होती है और कटिंग के वीडियो मेरी इससे जस्ट पहले की है तो उसको भी वाच करिएगा और उससे अच्छे से समझ में आएगा और उसके बाद भी रिस्टिचिंग की तो देखी रहे हैं तो इस तरह से पूरी कम्प्लीट हो गई है कुर्ती So thank you watching friends